Reforestation का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Reforestation का मतलब होता है वनीकरण या पुनर्वनरोपण, यानी कि फिर से वनों को लगाना या पेड़ पौधों को लगाना को Reforestation कहते हैं। यानी कि Reforestation is the process of restoring forests by planting trees in areas where they have been cut down or destroyed. It aims to replenish lost forest cover, enhance biodiversity, mitigate climate change and provide ecological benefits such as soil stabilization and watershed protection. यानी कि अपने पर्यावरण को खराब होने से बचाने के लिए या अपनी जो जलवायु परिवर्तन है उसको होने से रोकने के लिए, बायोडाइवर्सिटी को बनाए रखने के लिए और मृदा के कटाव को रोकने के लिए, यानी कि मिट्टी के कटाव को रोकने के लिए, जिससे कि इकोलॉजिकल बेनिफिट्स हो सके। तो दोबारा जब वन लगाए जाते हैं, जिन हिस्सों में वन जो है काट दिए गए हैं या बर्बाद हो गए हैं, तो उसको वनीकरण या पुनर्वनरोपण कहते हैं, English में Reforestation कहा जाता है। तो जैसे कि आप ये कहें कि पेड़ लगाना दुनिया भर में पुनर्वनीकरण प्रयासों का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, तो आप कह सकते हैं planting trees is a key part of reforestation efforts world wide. या फिर आप कह सकते हैं पुनर्वनीकरण जैव विविधता को बढ़ावा देता है और पर्यावरणीय स्वास्थ्य में सुधार करता है। तो आप कह सकते हैं Reforestation promotes biodiversity and provides environmental health.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।